So guys a very very short update about the market. हम लोग जैसा मार्केट को एक्सपेक्ट कर रहे हैं, मार्केट अमेजिंग जा रही है। मार्केट ने ज़बरदस्त प्रॉफिट दिया है हमारे को बहुत सारे ऑल्ट कॉइन के अंदर, इनफैक्ट बीटीसी के अंदर, इथेरियम के अंदर, मैटिक के अंदर, गाला के अंदर, सैंड बॉक्स के अंदर, माना के अंदर, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बहुत ऊपर चले गए हैं। ज़बरदस्त प्रॉफिट हम लोगों को हो रहा है। थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी यानी कि लगभग मेरे हिसाब से शायद दो दिन रह गए हैं। एफ ओ एम सी की बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, इस मीटिंग को इग्नोर मत करना। इस मीटिंग के अंदर पॉजिटिव रिजल्ट आने के चांसेस थोड़े ज़्यादा है। पॉजिटिव रिजल्ट आने का मतलब पच्चीस हज़ार का मार्क जो कि हम शायद ब्रेक नहीं कर पा रहे, हो सकता है, जिसके चांसेस मैं कहूँगा एट्टी परसेंट इस मार्क को ब्रेक करने के हो सकते हैं इस न्यूज़ के बाद। लेकिन अगर पॉजिटिव न्यूज़ नेगेटिव में बदली, straight away, mark my words, सीधा पंद्रह परसेंट यहाँ से मार्केट के अंदर स्टॉप लॉस लगा के रखना, ताकि अगर आप किसी कॉइन पे ऊपर फॉर एग्जांपल 200% अगर आपने सौ रुपये का लिया था और आप two hundred twenty five dollars plus हो, पंद्रह परसेंट नीचे, यानी कि अगर आप एक सौ नब्बे डॉलर पे आ जाते हो वापसी, वन नाइन्टी डॉलर्स पे आ जाते हो, एग्जिट। क्योंकि अगर मार्केट में न्यूज़ नेगेटिव हुई, मार्केट क्रैश हो सकती है। मार्केट क्रैश हुई तो जो प्रॉफिट दिख रहा है वो प्रॉफिट ज़ीरो हो सकता है। तो हमारे को यहाँ पे प्रॉफिट को बचा के रखना है। अगर मार्केट यहाँ से नीचे चली जाती है, नेगेटिव हो जाती है मार्केट यहाँ से, अगर बैड न्यूज़ आती है यहाँ पे मार्केट के अंदर, तो हमारा प्रॉफिट जाते हुए भी देर नहीं लगेगी। तो आप लोगों के लिए स्टॉप लॉस इस वक्त वरदान हो सकता है। स्टॉप लॉस का यूज़ करना, जो भी ऑल्ट कॉइन बाय करे है पंद्रह परसेंट नीचे स्टॉप लॉस लगा दो। एफ ओ एम सी की मीटिंग अच्छी गई तो स्काई रॉकेट, हमारा प्रॉफिट और बढ़ जाएगा, और स्टॉप लॉस को और उसके नियर ले जाओ, पंद्रह बीस पच्चीस परसेंट दूर ले जाओ। और अगर मार्केट के अंदर न्यूज़ नेगेटिव आती है, पंद्रह परसेंट नीचे हमारे प्रॉफिट हो जाएगा और हम आउट हो जाएंगे उस टाइम मार्केट के अंदर शॉर्ट टर्म ट्रेड्स के अंदर। लॉन्ग टर्म ट्रेड हमारे लंबे चल ट्रेड चलते रहेंगे क्योंकि वो स्पॉट के ऊपर है, कोई उसमें फ़र्क नहीं पड़ता। फ्यूचर्स के अंदर ऑलरेडी अगर आप देखेंगे बिट बिटगेट के ऊपर, और in fact right now I have even started on Bybit. कल ट्राई करूंगा आप लोगों के लिए बायबिट की एक अनाउंसमेंट करूंगा, जिसके अंदर की आप लोगों के साथ गिव अवे तो होंगे ही होंगे, आप लोगों के लिए futures trading कंपटीशंस भी होंगे, और साथ ही साथ मेरी ट्रेडिंग टीम जो कि मैंने आप लोगों के लिए सेटअप करी है वो भी होगी हमारे कॉपी ट्रेड अकाउंट के अंदर, कॉपी करने के लिए, ट्रेड्स कॉपी करने के लिए मैंने यहाँ पे काफ़ी कुछ अरेंजमेंट्स करे हैं and I will try my level best कि आप लोगों को सबको बहुत ज़बरदस्त उसमें बेनिफिट हो। मार्केट की छोटी सी अपडेट थी, मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिली होगी। थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन को इग्नोर मत करना, एफ ओ एम सी की मीटिंग के लिए पंद्रह परसेंट नीचे स्टॉप लॉस पे लगा के रखना अपने ट्रेड्स को, ताकि अगर नुकसान हो तो अपने प्रॉफिट में से थोड़ा सा प्रॉफिट कम हो जाए, फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन प्रॉफिट जाना नहीं चाहिए। जो ऑल्ट कॉइन अभी तक नहीं बढ़े हैं उन पर फोकस करो।
और उनमें पैसा इन्वेस्ट करो। स्पॉट ट्रेडिंग के अंदर जो मैंने कॉइन्स लास्ट में आपको बताए थे उनमें भी काफ़ी कॉइन्स ने रैली अप कर दिया है और अच्छा प्रॉफिट दिखा दिया है। लेकिन जो अभी भी नहीं बढ़े हैं उन पर फोकस करो, क्योंकि अगर उनमें रैली आई तो हंड्रेड परसेंट इन अ डे आ सकती है। इसको इग्नोर मत करिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलना, दोस्तों का शेयर करना मत भूलना और अपना ओपिनियन अबाउट द मार्केट, आपको क्या लगता है मार्केट कहाँ जाने वाली है आने वाले दिनों के अंदर, ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेक श्योर आपने वीडियो को अभी तक लाइक ज़रूर कर दिया हो।